राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सब आपको और अपने इश्ट को नमन करते हुए बढ़ों को प्रानाम करते हुए वीडियो को प्रारंब करते हैं पौधा लगाना ना ही किवज शुब होता है बल्कि हमारे घर को हरा भरा सुन्दर बनाये रखता है पौधा हमारे घर में उसकी वज़े से हर्याली होती है, सारा कारात्मक्ता होती है कुछ पौधे हमारे घर के लिए बहुत ही शुब होते हैं तो वहीं कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं जिन्हें की वासु सास्तर के हिसाब से अशुब बताया गया है और ऐसा माना जाता है कि उनके होने की वज़े से हमारे घर की तरफ बिमारिया दोश खिचे चले आते हैं और उनकी वज़े से हमारे घर में नकारात्मक्ता आती है दोस्तों कहा जाता है कि जिस घर के ज़स सामने यानि घर के गेट के सामने अनार का पेर लगा होता है उस घर पे भगवान विश्णू और माता लक्ष्मी की कृपा सदैफ के लिए बनी रहती है घर में आवले का पौधा लगाना भी अत्यांत शुब माना जाता है ऐसी मान्यता है कि आवले में भगवान विश्णू का वास होता है और जहां भगवान विश्णु होते हैं वहां तो माता लक्षमी की कृपा बनी ही रहती है इसी तरह घर में अपराजिता का पौधा लगाना भी अत्यांत शुब माना जाता है क्या आप जानते हैं अपराजिता का पौधा बहुत सारे देवी देवताओं के साथ साथ शनी देव को भी अत्यांत प्रिय होता है और जिस घर में अपराजिता का पौधा होता है उस घर में शनी देव की भिक्रिपा बनी रहती है घर में अशोग का पौधा लगाना भी अत्यांत शुब माना जाता है ऐसी माननेता है कि जैसे जैसे अशोग का पेर बढ़ता है वैसे वैसे आपकी कीर्ती आपका यश भी चारों और फैलता है घर में गेंदे का पौधा लगाना भी अत्यंत शुभ माना जाता है ऐसी माननेता है कि गेंदे का पौधा लगा रहने से आपके घर में सुक शांती औ गर में अत्यांत शुभ माना जाता है ऐसी मानयता है weiß में केले यहां सब्सक्राइब करणे रहती है अगर आपके घर पर कोई संकट आने वाला है को प्रीमारी आने वाली कोई दोस आने वाला है तो घर के सरदस्यों से पहले वो दोश माता तुलसी अपने उपर ले लेती हैं और तुलसी का पौधा भले ही सुच जाए लेकिन आपके घर पर विपत्ती नहीं आती घर में हल्दी का पौधा लगाना भी अत्यांत शुब होता है हल्दी जितनी जादा शुब्ता से भरी होती है उतना ही जादा ये एक एंटिसेप्टिक भी होती है जिसकी वज़े से आपके घर का वाता वरन शुद्ध होता है और आपके घर में किसी भी तरह की बिमारी नहीं आती घर में कासे का पौधा लगाना भी अत्यंत शुब माना जाता है कासे के फूल भगवान शिव के साथ साथ भगवान गडेश को भी अति प्रिय होते हैं और जहां भगवान गडेश खुस होते हैं वहां शुबता का तो कहना ही क्या घर के आसपास नारियल का पेड लगा होना भी अत्यंत शुब माना जाता है नारियल का पेड लगा होने से आपके घर में सुक शांती और सम्रिद्धी आती है घर के आसपास नीम का पौधा लगा होना भी बहुत ही शुब माना जाता है लेकिन घर के आसपास नीम का पौधा इस तरह लगा होना चाहिए कि वो आपके घर के इशान कोण की तरफ ना लगा हो ताकि वो जो कोना है वो भारी ना हो बाकि किसी भी कोने में और सबसे अच्छा होगा कि वो दक्षन की तरफ हो ताकि आपका दक्षन का पार्ट जो है वो भारी हो जाए जिसकी विज़े से कुछ पेड़ों की जिने की वास्तु साष्तर के हिसाब से लगाना अत्यान्थी शुभ माना जाता है वहीं कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जिने अपने घर के अंदर क्या आज पास भी नहीं लगाना चाहिए ऐसी मान्यता है कि नीम और बर्गत ये दोनों ही पेड़ हमें अपन लेकिन घर के आसपास बरगत और पीपल का पेड़ लगा होना नहीं चाहिए वहीं कैक्टस का पौधा देखने में जितना ही ज़्यादा सुन्दर होता है उतना ही ज़्यादा उसे अशुब वास्तु साफ्त में बताया गया है ऐसी मान्यता है कि अगर आप अपने घर में अपनी बैलकिनी में या अपने चट पर भी कैक्टस का पौधा लगाते हैं तो वो आपके घर की उन्नति को प्रग्रति को रोग देता है इसी तरह आजकल बहुत ज़्यादा फैशन में हैं बोन्जाई पौधा लेकिन क्या आप जानते हैं बोन्जाई का मतलब ही होता है कि किसी चीज़ को प्राकृतिक रूप से बढ़ना को रोग देना ऐसा करना अत्यन्थी आशुब होता है ऐसा बिलकुल भी नहीं करना चाहिए इस तरह के पौधे अगर आप अपने घर में लगाते हैं तो आपके घर की तरक्की रुख जाती है इसी तरह शास्त्रों में बताये गया है कि हमें अपने घर के आसपास या घर के अंदर इमली का पौधा नहीं लगाना चाहिए ऐसी मान्यता है कि इमली के पौधों में बुरी शक्तियों का वास होता है इसके इमली के पौधे को अपने घर के आसपास नहीं लगाना चाहिए मान्यता है कि अपने घर में बहुत बड़े फलदार पौधे भी नहीं लगाने चाहिए वो हमारे घर के बच्चों की तुननती को तरक्की को रोग देते हैं शास्त्रों में तो यहां तक बताया गया है कि इन पेडों की लकडियों से बने हुए फरनीचर भी हमें अपने घर में इस्तमाल नहीं करना चाहिए उससे भी हमारे घर की तरक्की रोग जाती है शास्त्रों के अनुसार हमें अपने घर में बास का पौधा भी नहीं लगाना चाहिए बास का पौधा पुराने जमाने में गाओं में जो गाओं के सबसे वजर्ग आदमी होते थे वो बाहर लगाते थे और उस पर सांपों का बास होता था ऐसी मान्यता है कि अपने घर में बास का पौधा भी नहीं लगाना चाहिए दोस्तों कि आप जानते हैं कि आपको अपने घर में या अपने घर के आंगर में या बैलकेनी में कभी भी महंदी का पौधा भी नहीं लगाना चाहिए दोस्तों ये है शास्तुरों के अनुसार कुछ पौदे जन्याल घर में लगाना अत्यांत शुब होता है तो वहीं कुछ साफधान होने वाली बाते हैं अगर आपके घर के आसपास या आपके घर में ये पौदे हैं धन्यवाद अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा चैनल को सब्सक्राइब कर देज़ेगा धन्यवाद राध राध है